Welcome to zero Se Genius Tak के आज के एक और नए स्पेशल वीडियो Quiz test में आपसे पूछे जाएंगे gk के 10 सवालों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है जो कि हाल ही के exam में आया था, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? सही answer हो जाएगा option number C ampere. Question number 2, प्रथम रॉबर्ट जिसे मानव का दर्जा दिया गया, ये सवाल भी हाल ही के exam में आया था। प्रथम रॉबर्ट जिसे मानव का दर्जा दिया गया, answer हो जाएगा option number B Sophia. Answer क्या होगा? Option number B Sophia. Question number 3, लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन जोड़ता है? लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन जोड़ता है? ये भी सवाल हाल ही के exam में आया था। सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्वेज नहर। क्वेश्चन नंबर 4, दुर्गापुर और भिलाई प्लांट डैश उत्पादन करता है। दुर्गापुर और भिलाई प्लांट क्या उत्पादन करता है? ये भी सवाल हाल ही के exam में आया था, आपको पता होगा। answer होगा ऑप्शन नंबर बी इस्पात उत्पादन करता है। क्वेश्चन नंबर 5, विश्व की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्वेज नहर, मिस्र में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 6, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन है? सवाल सिंपल है, लेकिन ये भी सवाल हाल ही के exam में आया था। तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन है? answer होगा ऑप्शन नंबर डी त्रिपुरा। और आपको पता है त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। आगे प्रश्न है, प्रतिवर्ष विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? ये आरपीएफ exam में आया था। विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 14 नवंबर को। क्वेश्चन नंबर 8, प्रशांत महासागर का चौराहा किस द्वीप को कहा जाता है? प्रशांत महासागर का चौराहा किस द्वीप को कहा जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हवाई द्वीप को। क्वेश्चन नंबर 9, चमगादड़ अंधेरे में किसके कारण उड़ता है? चमगादड़ अंधेरे में किसके कारण उड़ता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पराश्रय तरंगों के कारण। चमगादड़ अंधेरे में पराश्रय तरंगों के कारण उड़ता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, शिवाजी की मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहा जाता था? शिवाजी की मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री को क्या कहा जाता था? सही answer होगा ऑप्शन नंबर बी, पेशवा। तो आपके लिए एक सवाल है, भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन है? यदि आप राइट answer बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर your इसके राइट answer. तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।